अकेले कहा जा रहा है हां हां बताता हूं एक यह बहुत नशे वाली है बड़ा मसा आता है काम वाली चगा पर सुरेश भाई ने देधी है मुझे एक अपते से पी रहा हूँ बहुत अच्छी है पीले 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 और देना कर रात को मेरी लुंगी चीन के कौन भागा था जो भी है मैं उसे जरूर भूण के भीका दूगा और इतना याद रखो अगर मुझे वह मिल गया ना मैं उसकी लुंगी भाड़कर उससे अपना रमाल बना दूगा और उससे अपर नाक पोछा करूँगा फेद इतली सुन क्या है रे चेंगो रोग ओड़कर खाना हाई आराम से और दीजेडा बडुर नो सबसे बड़ा बखरा पहाडी के लोगों को नीचे उतारने काम शुरू कर दिया है भाई या शुरू करने से क्या होगा मजा तो तब आएगा जब काम ख़त्म होगा आप सभी के लिए एक खुश खबरी है ऐसी पत्थर की दीवा कॉंक्रीट की जमीन और बात्रूम की सुविधा के साथ एक एक घर आप सबको मिलेगा अरे वावावा देखो तो कितना सुन्दर है ना सिर्फ इतना ही नहीं घर के पास स्कूल हॉस्पिटल सब मिलेगा आप लोग बहुत खुश रहेंगे हाँ देखो तो एक एक घर की कीमत तीन लाग रुपे है तीन लाग रुपे हम कहां से लाप आएंगे नहीं पैसे आपको नहीं देने है इसका सारा खर्च हमारा ट्रस्ट उठाएगा और हाँ इस घर में टीवी मिक्सर ग्राइंडर बिजली गैस का चूला सब कुछ मिलेग साब यह सब हमारे लिए है पहाड़ी पर मजबूत घर हाँ ऊपर नहीं नीचे पहाड़ी के नीचे यह क्या कहे रहे हैं एक जिंदा पेड को उखाड कर दूसरी जगे बोने की बात कर रहे है हमें आपसे उमीद नहीं थी साब आपको भगवाल सोचा था यह सब हम आपके अच्छे के लिए कर रहे हैं नीचे अच्छा घर मिलेगा वहां रहेकर बहतरीन जिन्दगी गुजारिया यहां इस पहाड़ी पर रहेकर क्या करेंगे यहां आखिर कौन से सुविधाय नहीं है तो क्या हुआ उनके बिना भी ज जिन्दगी हमसे चीडना मदद है क्या तुम लोगों ने मुझे जेल से निकलवाया और इन सब को एक वक्ती रोटी दी इसलिए जिन्दा छोड़ रहा हूं लेकिन अगर आज के बाद कभी इस पहाड़ी पर नज़र आए ना तो तुम्हें वहीं गार दूंगा